Hi guys, welcome back to my channel. तो गाइस अगर आप भी टीसीएस के कैंडिडेट हो और गाइस अपनी इंटरव्यू रिजल्ट के लिए वेट कर रहे थे, उस पर आपको कोई भी अपडेट देखने को नहीं मिल रहा था, तो गाइस फाइनली टीसीएस की तरफ से एक सबसे बड़ी शॉकिंग अपडेट गाइस देखने को मिल रही है। और गाइस मैं बता दूं कि जो भी कैंडिडेट वेट कर रहे थे अपनी इंटरव्यू रिजल्ट के लिए, उसमें से कुछ कैंडिडेट को गाइस आज रिजेक्शन का मेल देखने को मिल रहा है, उनको टीसीएस नेक्स्ट स्टेप पोर्टल पर मैसेज देखने को मिल रहा है, जिसके बारे में गाइस हम लोग इस वीडियो में डिटेल्स बात करने वाले हैं। और गाइस मैं आपको इस वीडियो में ये भी बताऊंगा कि क्या अगर आपको रिजेक्शन मेल आ चुके हैं तो कोई पॉसिबिलिटीज है सिलेक्शन का मेल आने का, ये भी गाइज आप लोग को इस वीडियो में देखने को मिलेगा। इसके अलावा गाइज मैं आपको मेल भी दिखाने वाला हूं, जो कि रिजेक्शन का मेल जब आता है तो वो आपको उस टाइप के मेल देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा आपको मैं जो Onboarding कम्युनिटी है उसमें कुछ जो एडिशन हुआ है कैंडिडेट्स का ज्वाइनिंग लेटर, उसके बारे में बात करने वाला हूँ कि क्या कोई अभी ज्वाइनिंग लेटर जनरेट हो रहा है, नहीं जनरेट हो रहा है, एवरीथिंग गाइज आपको इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ। तो गाइज ये वीडियो आप लोगों के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो अगर आपके कोई भी डाउट हो तो आप लोग इस वीडियो को विदाउट इसके एंड तक देखना, ताकि आपके सारे गाइज डाउट्स क्लियर हो जाए। तो गाइज उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो गाइज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए गाइज वीडियो का स्टार्ट करते हैं।
तो गाइज अगर आप भी टीसीएस के कैंडिडेट हो तो गाइज आप लोग के लिए सबसे बैड न्यूज़ गाइज आज देखने को मिल रही है। मोस्ट ऑफ the candidate ऐसे हैं जिनको जिनको कि गाइज रिजेक्शन मैसेज देखने को मिल रहे हैं। वो गाइज जब अपने TCS next step portal check किए तो वहाँ पर गाइज रिजेक्शन का मेल उनको पता चल रहा है, यानी कि रिजेक्शन का मैसेज उनको दिख रहा है। तो गाइज इस पर हम लोग डिटेल्स बात करने वाले हैं। एक कैंडिडेट हैं जिनका मैसेज आया था सुबह सुबह कि sir today morning I got a rejection message in my TCS next step portal. Is there any chance for getting again they selected for me in TCS? Please reply sir. तो गाइज मैं आपको बता दूं कि मोस्ट ऑफ the candidate ऐसे हैं जिनको अर्लियर में भी रिजेक्शन का मेल देखने को मिला हुआ था। रिजेक्शन का मेल यानी गाइज उनको मेल भी आया था और गाइज उन TCS नेक्स्ट स्टेप पोर्टल पे जब उन्होंने चेक किया तो वहाँ भी गाइज रिजेक्शन दिखा रहा था, लेकिन गाइज उनको एक मंथ के बाद से फिर से उनको सिलेक्शन का मेल देखने को मिला हुआ था, जिस पर गाइज मैंने वीडियो बनाया था। तो गाइज चांस आपके पास भी है, आपको भी फिर से सिलेक्शन मेल देखने को मिल सकता है। आपके केस में I am not sure कि ऐसा होगा या नहीं, लेकिन आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो कि आपको भी रिजेक्शन के बाद भी सिलेक्शन का मेल आ सकता है गाइज। तो गाइज अभी आप अपनी ऑफिशियल मेल के लिए वेट करो, आपके जब ऑफिशियल मेल आ जाएंगे तो अभी भी आप समझना कि आपको रिजेक्शन हो चुका है। मेल भी आने के बावजूद भी कैंडिडेट को सिलेक्शन मेल आए हुए हैं। तो गाइज अभी कुछ भी कहना अभी मुश्किल है कि क्या आपके केस में हो सकता है। तो जो मैंने पहले देखा हुआ है, जो कैंडिडेट को आए हुए हैं, वो गाइज मैंने आपको इस वीडियो में बताने की कोशिश कर रहा हूँ। आप लोग गाइज यहाँ भी देख सकते हो, ये मेल है guys TCS NKT two thousand twenty four interview not clear. ये गाइज मेल बहुत सारे कैंडिडेट को आए हुए थे जो कि जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ था। इसके बाद गाइज मैं बता दूं कि इन्होंने एग्जाम वगैरह दिया था अप्रैल मई 2024 में और इनकी इंटरव्यू प्रोसेस भी हुआ था, लेकिन ये रिजल्ट के लिए वेट कर रहे थे, इनको गाइज रिजेक्शन का मेल देखने को मिला हुआ था। लेकिन गाइज बाद में कुछ दिनों के बाद इनको सिलेक्शन का मेल आया हुआ था। गाइज इन्होंने बताया भी था, तो मैंने इस पर वीडियो भी बना के आप लोग को अपलोड किया था। तो गाइज आपके पास भी फिफ्टी फिफ्टी का चांस है, आपको सिलेक्शन का मेल आ भी सकता है और गाइज नहीं भी आ सकता, दोनों गाइज पॉसिबल है आपके पास। तो आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। अभी आपको टीसीएस नेक्स्ट स्टेप पोर्टल पर शो कर रहा है, तो जैसे आगे का अपडेट आएगी आप लोग को मैं ज़रूर बताऊंगा। अगर आप लोग में से कुछ कोई ऐसे कैंडिडेट है जिनको इस टाइप का अपडेट देखने को मिल रहा था गाइस आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। इसके अलावा गाइस आपको मैं ज्वाइनिंग से रिलेटेड बता दूं कि अभी फिलहाल में जो टीसीएस की ज्वाइनिंग है वो अभी रुकी हुई है, अभी किसी को ज्वाइनिंग लेटर जनरेट नहीं हो रहा है, तो अभी आपको फिलहाल वेट करना होगा। आप लोग को मैं दिखा दूं यहाँ पे जो टीसीएस की जो Onboarding कम्युनिटी है यहाँ पे 254 कैंडिडेट का पहले ही सिलेक्शन हो चुका था, यानी गाइस इनके ज्वाइन लेटर जनरेट हो चुकी थी। उसके बाद गाइस अभी तक इन फिर से इसमें कुछ रिफ्लेक्ट नहीं देखने को मिला हुआ है, यानी कि 17 अक्टूबर के लिए भी 3 अक्टूबर के लिए भी दोनों डेट के लिए अभी कोई ज्वाइनिंग पे अपडेट देखने को नहीं मिल रही है। अभी किसी के ज्वाइन लेटर जनरेट नहीं हो रहा है। जैसे जनरेट होना स्टार्ट होगा मैं आप लोग को डिटेल्स बताऊंगा। तो ये गाइस आप लोग के लिए अपडेट थी टीसीएस के ज्वाइनिंग रिलेटेड, रिजेक्शन रिलेटेड। तो आगे का जैसे अपडेट आएगी गाइज मैं आपको डिटेल्स में बताने की कोशिश करूंगा। तो अगर आपको कोई भी डाउट है तो you can ask in the comment box. तो चलिए गाइज आपसे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।